Hi guys, Meena Kumari Hindi cinema की सबसे बड़ी एक्ट्रेस रही है। उन्हें ट्रेजेडी क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। लंबे समय से उन पर बायोपिक की खबरें आ रही थी। अब फाइनली इनका ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुका है। सारेगामा ने बिलाल अमरोही और एक पार्टनर के साथ ये मूवी बनाने का अनाउंसमेंट किया है। मूवी दो हज़ार छब्बीस में रिलीज होने के मुहर लगाया गया है। मीना कुमारी की जिंदगी काफ़ी उतार चढ़ाव भरी थी। अब kamal amrohi के साथ उनकी लव स्टोरी को बड़े पर्दे पर देखा जा सकेगा। ये बहुत ही अच्छी लव स्टोरी रहने वाली है, जैसे आपने कभी नहीं देखी होगी, ऐसी लव स्टोरी इसमें देखने को मिलेगी। सारेगामा ने इंस्टाग्राम पर video पोस्ट किया था। इसमें कुछ पुरानी तस्वीरें, उर्दू में लिखे खत और मीना कुमारी kamal amrohi की आवाज़ सुनी जा सकती है। एक फिल्म मेकर और उनकी शागिर्द, उनके सितारे लव स्टोरी में टकराए। एक सपना जिसने दम तोड़ने से मना कर दिया, एक प्रेम कहानी जो कब्र से आगे चली गई। video के आखिरी में पाकीज़ा के गाने चलते चलते की लाइन से इस मूवी को डायरेक्शन पी मल्होत्रा दे रहे, सिद्धार्थ पी मल्होत्रा। साथ में आपको बता दें कि kamal amrohi के निधन के बाद उसी कब्रिस्तान में उनको दफनाया गया था जहां मीना कुमारी की कब्र थी। जब video पोस्ट किया गया था तो संजय दत्त ने भी इस मूवी की अनाउंसमेंट video अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पेश की थी। उन्होंने लिखा है, प्यारे सच्ची और बिलाल, आपके नए वेंचर के लिए शुभकामनाएं। ये मूवी सफल रहे। आपको संजय मामू की तरफ से खूब सारा प्यार। इस मूवी का इंतजार है। बिलाल अमरोही जो कि kamal amrohi के पोते हैं और उनकी शादी संजय दत्त की बहन नम्रता दत्ता की बेटी सच्ची से हुई है। और ये मूवी में मीना कुमारी और kamal amrohi की बीस साल की सफर को दिखाया जाएगा। मीना कुमारी जब kamal amrohi से पहली बार मिली थी तब वह अठारह साल की थी और उस मुलाकात का किस्सा भी मूवी का अहम हिस्सा होगा। तो दोस्तों, आप भी ऐसी ही मूवी देखने के लिए कितना इंतजार करें, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। और आगे इस मूवी से जुड़ी और भी लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए we are Gujju channel को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।